हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे anganwadi की तरफ से आ चुकी mahila supervisor के पदों पर बम्पर भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन और साथ ही साथ आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी लोग आने वाली 24 जनवरी 2024 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं महिला एवं बाल विकास मंत्रालय यानी ministry of women and child development department की तरफ से आई हुई नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए mahila supervisor की पोस्टें रखी गई हैं। आपको बता दें कि ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है, लेकिन अभी कुछ ही राज्यों में इसके नोटिफिकेशन आउट हुए हैं। जैसे कि यहाँ पे सीजी यानी छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश में मोस्ट अवेटेड वैकेंसी है supervisor की, उसको लेकर भी अपडेट है। कुछ राज्यों के अंदर नोटिफिकेशन आ चुके हैं। नोटिफिकेशन को आप लोग एक बार जरूर चेकआउट करें, हो सकता है आपके राज्य की वैकेंसी आ गई हो। कुछ नोटिफिकेशन को हम ओपन करेंगे और आपको आवेदन करने के बारे में भी कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। supervisor के पदों पर आवेदन करने के लिए आपकी उम्र जो है तो कम से कम 18 साल कंप्लीट हो चुकी है और अधिक से अधिक 40 साल से ऊपर की नहीं होनी चाहिए। अप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री रखा गया है। इसके अलावा एजुकेशन क्वालिफिकेशन योग्यता की बात करें तो 10+2 यानी कि 10वीं और 12वीं आपने कंप्लीट करी हो तो आप लोग आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा ग्रेजुएशन डिग्री वगैरह है तो भी आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसकी जो सैलरी है वो भी काफ़ी अच्छी है। स्टार्टिंग में आपको बीस हज़ार रुपये तक आपको सैलरी देखने को मिलेगी, जो कि बढ़ के चालीस हज़ार रुपये तक आपको मिलेगी। इसके अलावा जो भी सिलेक्शन प्रोसीजर है, how to apply, कैसे आप लोग आवेदन करेंगे, इसी वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी। अगर वीडियो पसंद आती हो तो ज़रूर इसको लाइक करें और आगे आने वाली anganwadi या इससे जुड़ी कोई भी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। आइए ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से समझते हैं इस वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल और साथ ही साथ नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड करते हैं। दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के ऊपर पिन कर दिया गया है, तो आप लोग क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। इसके अलावा Nokari Khabar dot com website Google पे टाइप करेंगे तो भी आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी। अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आ, mahila supervisor recruitment 2024 notification out है। 24,600 से भी ज़्यादा पदों पर भारत के अलग-अलग राज्यों के अंदर भर्तियां जो है तो आने वाली हैं और कुछ भर्तियों के नोटिफिकेशन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। supervisor की पोस्टें हैं, आइए इसके बारे में डिटेल में जानकारी देखते हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो ज़रूर करें। कुछ अगर पर्सनल आपकी बातें होती हैं तो आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन वगैरह कर सकते हैं। अभी यहाँ पे देखिए women and child development department है, जहां पे आपको मेनली supervisor की वैकेंसी मिलेंगी। अब ये नहीं कि यहाँ पे आपको supervisor देखने को मिल गया तो supervisor के अलावा और कोई पोस्ट नहीं होगी, और भी कई सारी पोस्टें हैं जो कि आपको आगे नोटिफिकेशन में देखने को मिलेंगी, लेकिन जो मोस्ट अवेटेड पोस्ट है वो supervisor की है, इसीलिए इसको हाईलाइट किया गया है। अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं चौबीस हज़ार छः सौ से भी ज़्यादा जो है तो वैकेंसियों के नोटिफिकेशन है। जॉब है टेन प्लस टू यानी कि दसवीं और बारहवीं पास जॉब है। कम से कम आपकी उम्र अठारह और अधिक से अधिक फोर्टी फाइव यानी पैंतालीस वर्ष की होनी चाहिए। इसके अलावा ओबीसी और एससी एसटी कैटेगरी को गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से एज में रिलैक्सेशन यानी आयु सीमा में छूट भी दिया जाएगा। वेतन की बात करें, स्टार्टिंग का बीस हज़ार रुपये है और इस भर्ती के लिए आपका जो सिलेक्शन है उसमें एग्जामिनेशन भी हो सकता है और इसमें मेरिट आखिरी में आपकी बनेगी। इसके लिए आवेदन अभी जो नोटिफिकेशन आया हुआ है एक स्टेट का, उसके लिए जो डेट है वो चौदह दिसंबर 2023 से लेकर चौबीस जनवरी 2024 तक की रखी गई है। एक स्टेट का नोटिफिकेशन है जिसको आगे हम ओपन करेंगे। अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं mahila supervisor रिक्रूटमेंट के अंदर आपको टोटल ओवरऑल चौबीस हज़ार छः सौ से भी ज़्यादा वैकेंसी मिलेंगी, जहाँ पे supervisor की सबसे ज़्यादा पोस्टें रहेंगी। टेन प्लस टू वाले आवेदन करेंगे। ध्यान से सुनिए, दसवीं आपने पास करी है, बारहवीं पास करी है और साथ में ग्रेजुएशन डिग्री वगैरह है तो आप सभी एलिजिबल हैं आवेदन करने के लिए। ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, पहले ही बताया था, भारत के किसी भी राज्य से आप लोग आवेदन कर पाएंगे क्योंकि ये अलग अलग राज्यों के अंदर वैकेंसियाँ आने वाली हैं और कुछ आ चुकी हैं। मेल एंड फीमेल यानी महिला पुरुष दोनों आवेदन कर पाएंगे। ओबीसी को जो एज में रिलैक्सेशन मिलेगा उसके बाद उनकी उम्र अठारह से अड़तालीस और एस सी एस टी की अठारह से पचास सात पचास साल तक अलाउ करी गई है। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें, आज की जो गर्मा गर्म जॉब है इनको आप लोग देख सकते हैं ताज़ी एकदम से। यहाँ पे टेंथ पास ट्वेल्थ पास सभी की जॉब ऐड कर दी गई है। क्लिक here पे क्लिक करते ही वेबसाइट के ऊपर आपको बहुत सारी गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिलेंगी। सिलेक्शन की बात करते हैं, डिटेल में सिलेक्शन देखते हैं। पहले आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा supervisor की पोस्ट के लिए, देन आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपकी मेरिट बनेगी और मेरिट में अगर आपका नाम आता है तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने पड़ेंगे। देन बात करते हैं वेतन के बारे में, सैलरी आपको क्या मिलेगी। अगर आपका सिलेक्शन होता है supervisor की पोस्ट पर तो ईजिली आपको गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से ट्वेंटी थाउजेंड यानी कि बीस हज़ार रुपये से लेकर चालीस हज़ार रुपये पर मंथ का सैलरी देखने को मिलेगा। अप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस या फिर आप एससी एसटी पीडब्ल्यूबीडी या फीमेल कैटेगरी, यानी कहने का मतलब है चाहे आप अनरिजर्व कैटेगरी हो चाहे आप रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हो, बिल्कुल फ्री में आप लोग आवेदन कर सकते हैं जो नोटिफिकेशन अभी आया हुआ है उसके बेसिस पे। इसके अलावा यहाँ पे देखिए कुछ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे हैं, जब आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला होगा उससे पहले आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। तो डॉक्यूमेंट की लिस्ट यहाँ पे ऐड करी गई है, जो डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है उनको आप रेडी करवा सकते हैं। अभी इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में आप यहाँ पे देख सकते हैं, चौबीस जनवरी दो यहाँ पे आखिरी डेट है आवेदन करने की। इस डेट तक आपको ज़रूर से आवेदन फिल करने हैं। यहाँ पे आपको सभी तरह के लिंक मिल जाएंगे। सबसे मेन यहाँ पे आवेदन करने का लिंक है और नोटिफिकेशन का। क्लिक here पे क्लिक करके आसानी से आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए मैं आपको लाइव में करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करते ही डाउनलोड की बटन आई और इस पर क्लिक करते ही पीडीएफ फॉर्मेट में हमारा नोटिफिकेशन ओपन हो गया। देखिए ये किस राज्य की वैकेंसी है, महिला एवं बाल विकास, यानी कि ये जो है तो anganwadi की ही भर्तियां हैं। और इसमें सबसे पहले तो आप डेट को चेकआउट करिए। आवेदन करने की जो आखिरी डेट है वो यहाँ पे हाईलाइट करी गई है 24 जनवरी 2024 की। इसके बाद अगर आप लोग यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको पोस्ट वगैरह भी देखने को मिलेंगी। देखिए यहाँ पे अभी वेतन के बारे में बताया गया, वेतन काफ़ी अच्छा है। देखिए मैं पोस्ट के नेम बता देता हूँ। यहाँ पे जिला मिशन समन्वयक की पोस्ट है, जेंडर विशेषज्ञ की पोस्ट है, वित्तीय साक्षरता एवं समन्वय विशेषज्ञ की पोस्टें हैं, कार्यालय सहायक की पोस्टें हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी डीईओ की पोस्टें हैं और एमटीएस यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ की पोस्टें हैं। सभी की अलग अलग सैलरी है। टोटल यहाँ पे ग्यारह हज़ार सात सौ बीस रुपये से लेकर इकतीस हज़ार चार सौ पचास रुपये तक अलग अलग पोस्ट के हिसाब से आपको वेतन मिलेगा। यहाँ पे आपको जनरल की, एस सी एस टी की, ओबीसी की सभी की कैटेगरी वाइज पोस्टें मिल जाती हैं। इसको आपको देख लेना है। बाकी अधिकतम उम्र सीमा 45 साल तक की होनी चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं 10वीं 12वीं पास है तो आप इन भर्तियों के लिए आवेदन भी कर सकते हैं। इस नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड करें और अगर आप लोग एलिजिबल होते हैं तो यहाँ पे महिला एवं बाल विकास के ऑफिस के अंदर आपको इसको शाम के साढ़े पाँच बजे से पहले 24 जनवरी जो कि आखिरी डेट रखी गई है वहाँ पे आपको जो है तो भेजना होगा। जैसे ही आप भेजेंगे आपकी मेरिट बनेगी। मेरिट कैसे बनेगी इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपने जो पढ़ाई करी है उसके बेसिस पे जो है तो आपके वेटेज को तैयार किया जाएगा। यहाँ पे कंप्लीट जानकारी दी गई है। अगर आप मूल निवासी हैं तो आपको 2 अंक बोनस के रूप में भी दिए जाएंगे। तो इसको आप देखिए, इंटरव्यू कौशल परीक्षा के थ्रू आपका सिलेक्शन होना है। कंप्लीट यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट वाइज योग्यता भी है। जैसे जिला मिशन समन्वयक के लिए यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन चाहिए होगा। ऐसे ही अगर नीचे आते हैं आप लोग तो यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए भी बताया गया है क्या आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे देखिए एमटीएस यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड के साथ 10वीं कक्षा आपने पास करी है तो आवेदन कर सकते हैं। ये एक नोटिफिकेशन है और ये इसी का एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको भी आप लोग देख सकते हैं। इसी एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल करना होगा, जिसके अंदर पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोग्राफ लगानी होगी, आवेदित पद का नाम, किस पद के लिए आवेदन कर रहे हैं, आपका नाम क्या है, आवेदक या आवेदिका का नाम क्या है, पिता या पति का नाम, स्थायी पता, वर्तमान पता, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ भी लिखनी पड़ेगी। इसके अलावा यहाँ पे आपको बताना होगा कि एक एक दो हज़ार तेईस से आप कितने साल, कितने महीने और कितने दिन के हो गए हैं और यहाँ पे आपको आयु बतानी है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना जेंडर बताना है, पुरुष या महिला। यहाँ पे आपको कैटेगरी बतानी है, यानी कि आप सामान्य में आते हैं, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस या पीएच कैंडिडेट हैं, फिजिकल हैंडीकैप। इसके बाद यहाँ से नीचे आएंगे, आपको अपना यहाँ पे मैरिटल स्टेटस बताना है। इसके अंदर कई सारे ऑप्शन हैं, विवाहित, अविवाहित, विधुर, तो आपके हिसाब से जो भी लागू हो रहा हो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको बताना है कि अगर आप विवाहित हैं तो विवाह की तिथि व जीवित बच्चों की संख्या क्या है और इसके बाद आपको अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी शैक्षणिक योग्यता की जानकारी देनी है। इसके अंदर एग्जाम्पल के लिए क्रमांक है तो एक नंबर डाल देंगे। उत्तीर्ण परीक्षा जैसे दसवीं पास करी है तो यहाँ पे लिख देंगे, किस साल में पास करी है वो लिख देंगे, किस स्कूल से आपने पढ़ाई करी है उसका नाम लिख देंगे, प्राप्तांक पूर्णांक इसमें बताना है कितने नंबर आपको मिले और टोटल कितने नंबर का आपका एग्ज़ाम था, क्या परसेंट आपके रहे और कौन सी श्रेणी आपकी बनी थी। अन्य योग्यता अगर आपको लगता है कि इस जॉब के लिए आपके पास कोई other qualification certificate skill course है तो आप उसके बारे में विवरण दे सकते हैं। अनुभव अगर आपके पास में है तो उसका प्रमाण पत्र और उसके बारे में जानकारी दे सकते हैं। यहाँ से नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे कुछ बेसिक जो है तो सूची मिलेगी डॉक्यूमेंट की, जैसे कक्षा दसवीं की अंकसूची प्रमाण पत्र, फोटोकॉपी, जन्मतिथि के पहचान के लिए, बारहवीं कक्षा की अंकसूची, मूल निवास का प्रमाण पत्र, वोटर आईडी पहचान पत्र, आधार कार्ड और इसको एक लिफाफे के साथ दस रुपये के डाक टिकट सहित भेजना होगा। और जो जो आपने डॉक्यूमेंट भेजे हैं यहाँ पे नंबर वाइज उनके नाम भी लिख देने हैं कि मैंने एक नंबर पे इस चीज़ को लगाया है, दो नंबर पे मैंने आधार कार्ड को लगाया है। यहाँ पे आवेदक का हस्ताक्षर और आवेदक के नाम को ऐड करेंगे और ऊपर जो मैंने एड्रेस आपको बताया था उसमें आने वाली चौबीस जनवरी 2024 जो कि आखिरी डेट है उस डेट तक शाम को साढ़े पाँच बजे तक आपको सेंड कर देना है। उसके बाद अगर फॉर्म वहाँ पे जाता है तो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। पहले ही ये आपकी जिम्मेदारी है कि दिए गए समय में आप सभी आवेदन करें। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी और आपको आपके काम की भी लगी होगी। ऐसी ही अपडेट के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।